राम राम दोस्तों तो फिर से स्वागत है आप सभी का मेरे इस YouTube channel पर। तो आज एक और हम एक खास वीडियो के साथ में एक खास कार लेके आए हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे हमारी Tata Punch accomplished diesel CNG variant के। भाई अगर बात की जाए इस मॉडल की तो भाई इस मॉडल में आपको प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन मिल जाती है, लेकिन अगर फीचर्स की बात की जाए तो फुल्ली यहाँ पे आपको फीचर लोडेड कार देखने को मिल जाती है। इसके चक्कर में अगर आप लोग देख लें तो भाई आप टाटा नेक्सॉन जैसी कार को भी एक बार ना लेने के बारे में भी सोच सकती है। तो भाई आज देखते हैं क्या क्या इसमें फीचर्स मिल जाते हैं, तो आइए चल के देखते हैं। तो भाई अगर शुरुआत की जाए इसकी फीचर्स के साथ साथ तो यहाँ पर भाई आपको काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन फीचर्स और काफ़ी कुछ मिलने वाला है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले की से। तो भाई यहाँ पे आपको कुछ तरीके से की देखने को मिल जाती है, जिसमें यहाँ पे लॉक अनलॉक और टेल गेट हेडलाइट करने की आपको ओपन करने की आपको बटन देखने को मिल जाती है। मतलब दोनों की आपको कुछ तरीके से देखने को मिल जाती है। और की देख के आप लोग एक बात तो समझ ही गए होंगे कि भाई इसमें अब आपको स्टार्ट स्टॉप करने की बटन देखने को मिलेगी। साथ ही में भाई बात की जाए इसके इंजन की, तो इसमें आपको 1.2 लीटर पेट्रोल सीएनजी इंजन देखने को मिल जाता है विद थ्री सिलेंडर ऑप्शन के साथ में। साथ ही में भाई पावर वाइज बात की जाए तो यहाँ पे 73.46 bhp power आपको देखने को मिल जाती है और 103 एनएम की इसमें आपको पावर देखने को मिल जाती है। मतलब सीएनजी मॉडल होने के बावजूद भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन आपको Tata Punch में पावर देखने को मिल जाती है। साथ ही में भाई अगर बात की जाए ओवरऑल लुक की, तो लुक भी आपको वही as it is same muscular feel आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। तो भाई स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले क्या क्या मिल जाता है इसमें। तो यहाँ में अगर बात की जाए तो फ्रंट साइड में आपको यहाँ पे डे टाइम डीआरएल आपको देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम कार के लुक को बना देती है। साथ में यहाँ पे साइड में आपको यहाँ पे इंडिकेटर आपको देखने को मिल जाता है। नीचे अगर बात की जाए तो यहाँ पे प्रोजेक्टर आपको हेलोजन हेडलाइट देखने को मिल जाती है डुअल टोन में। साथ ही में अगर बात की जाए तो यहाँ पे फॉग लैम्प भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है हेलोजन। साथ ही में अगर बात की जाए तो फ्रंट साइड में यहाँ पे आपको कोई भी पार्किंग सेंसर या पार्किंग कैमरा इसमें देखने को नहीं मिलता। साथ में यहाँ पे अगर बात की जाए तो आपको टू वाले टाटा का लोगो, फ्रंट में यहाँ पे आपको क्रोम का वर्क और साथ ही में पियानो फिनिश का वर्क के साथ में फ्रंट साइड की ग्रिल आपको देखने को मिल जाती है। साथ ही में अगर ग्राउंड क्लियरेंस की बात की जाए तो 187 की आपको यहाँ पे ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाती है, जो कि भाई यहाँ पे कम आपको देखने को मिल जाती है Tata Punch ईवी से। तो अब साथ ही में अगर साइड प्रोफाइल वाइज बात की जाए तो यहाँ पे साइड प्रोफाइल में भी आपको बहुत कुछ खास चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। तो सबसे पहले अगर बात की जाए तो यहाँ पे आपको 16 इंचेस एलॉय व्हील देखने को मिल जाते हैं। विद फ्रंट साइड में आपको वेंटिलेटेड डिस्क ब्रेक भी आपको देखने को मिल जाते हैं। और फ्रंट साइड में अगर बात की जाए तो डायमंड कट के आपको एलॉय व्हील देखने को मिल जाते हैं। साथ ही में यहाँ पे आपको इलेक्ट्रिक फोल्डेबल साइड मिरर, ORVM पे ही आपको साइड इंडिकेटर भी देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको कीलेस एंट्री देखने को मिल जाती है। साथ ही में बात की जाए तो यहाँ पर कोई भी क्रोम डोर हैंडल आपको देखने को नहीं मिलता। ऊपर साइड में आपको रूफ रेल भी देखने को मिल जाती है। बैक साइड में बात की जाए तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको ड्रम ब्रेक ही देखने को मिल जाता है। साथ ही में अगर अब रियर प्रोफाइल की बात की जाए तो वो कैसे क्या मिलती है, तो यहाँ पे जैसे हम लोग जाएंगे रियर प्रोफाइल के, तो रियर प्रोफाइल व्यू आपको काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन आने वाला है। भाई ये तो टॉप मॉडल जैसा यहाँ पे आपको टोटली फील होगा। यहाँ पे जब भी जाएंगे तो यहाँ पे आपको फुल्ली यहाँ पे एलईडी टेल लाइट आपको देखने को मिल जाती है। साथ ही में दोनों साइड में यहाँ पे आपको बैक साइड में रिफ्लेक्टर, पंच की बैजिंग और यहाँ पे आईसीएनजी की भी बैजिंग आपको देखने को मिल जाती है। बैक साइड में पार्किंग कैमरा, टू डी में टाटा का लोगो और नीचे साइड में अगर बात की जाए तो यहाँ पे पार्किंग सेंसर भी आपको देखने को मिल जाते हैं। इसमें यहाँ पे आपको कोई भी डिफॉगर या कोई भी रियर वाइपर आपको देखने को नहीं मिलता, ना कि यहाँ पे आपको कोई भी स्पॉइलर भी देखने को नहीं मिलता। शार्प एंटीना आपको देखने को मिल जाता है और यहाँ पे भाई आपको राइनो की इस तरीके से आपको आर्ट देखने को मिल जाता है। अगर भाई बात की जाए इसकी कैपेसिटी की फ्यूल टैंक, तो 60 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी वाला आपको यहाँ पे दो सिलेंडर देखने को मिल जाते हैं Tata Punch I C N G में। ये था कार का भाई एक्सटीरियर। अब चल के देखते हैं भाई इंटीरियर कैसे क्या मिलता है, तो आइए चल के देखते हैं। साथ ही में अगर बात की जाए अब इसके इंटीरियर की, तो सबसे पहले जैसे यहाँ पे डोर के पास जाएंगे तो आपको कीलेस एंट्री की बटन देखने को मिल जाती है और जैसे यहाँ पे डोर ओपन करते हैं तो यहाँ पे 90 डिग्री Tata Punch का आपको डोर ओपनिंग देखने को मिल जाती है। यहाँ पे अगर बात की जाए तो डुअल टोन आपको यहाँ पे Tata Punch के डोर में आपको देखने को मिल जाता है कलर के साथ में। साथ ही में चारों पावर विंडो का कंट्रोल, ओ आर बी एम control और यहाँ पर अगर बात की जाए तो पियानो फिनिश का आपको डोर हैंडल देखने को मिल जाता है। एक ट्वीटर स्पीकर अपर साइड में, एक नीचे आपको बड़ा सा स्पीकर देखने को मिल जाता है। नीचे वाटर वाटर और अम्ब्रेला रखने की आपको स्पेस देखने को मिल जाती है। साथ में अगर भाई बात की जाए तो यहाँ पे आपको ड्राइविंग साइड की सीट पे आपको हाइट एडजस्टेबल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब चल के देखते हैं फाइनली इंटीरियर कैसा क्या है, तो आइए चल के देखते हैं। तो भाई फाइनली अब हम लोग आ चुके हैं कार के इंटीरियर पर। अगर इंटीरियर की बात की जाए तो यहाँ पे सबसे पहले इंटीरियर आपको डुअल टोन के साथ में देखने को मिल जाता है, कलर कॉम्बिनेशन के ब्लैक एंड व्हाइट के साथ में। और अगर बात की जाए तो एसी विंड्स में आपको गोल्डन कलर का यहाँ पे यूज़ किया गया है, जो कि कार के इंटीरियर को काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुक देते हुए नजर आती है। अगर डैशबोर्ड की बात की जाए तो डैशबोर्ड वही सेम डिजाइन का आपको देखने को मिल जाता है। साथ ही में अगर बात की जाए टच डिस्प्ले की, तो यहाँ पे सेवन इंच की टच डिस्प्ले हरमन की आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पर अगर बात की जाए स्पीडोमीटर ओडोमीटर तो वो आपको यहाँ पे डिजिटली देखने को मिल जाता है। स्टीयरिंग की बात की जाए तो यहाँ पर लेदर फिनिश का वर्क तो देखने को नहीं मिलता, लेकिन multi function steering with voice assist features के साथ में आपको देखने को मिल जाती है। साथ ही में यहाँ पे स्टार्ट स्टॉप करने के बटन, सीएनजी मोड और यहाँ पर अगर बात की जाए तो सेंट्रल लॉकिंग जैसा फीचर्स आपको देखने को मिल जाता है। साथ ही में इसमें आपको कोई भी ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल देखने को नहीं मिलता। नीचे अगर बात की USB five volt type C charging, twelve volt fast charging का यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। Five speed manual transmission gear box, यहाँ पे कुछ आपको मोबाइल रखने की स्पेस और यहाँ पर अगर बात की जाए तो यहाँ पे भी आपको फाइव वोल्ट की चार्जिंग के लिए यूएसबी वाली जगह आपको देखने को मिल जाती है। मैनुअली हैंड ब्रेक, दो का फोल्डर भी आपको सेंटर कंसोल में देखने को मिल जाते हैं। स्पेस की बात की जाए तो यहाँ पर भी आपको कुछ स्पेस देखने को मिल जाती है। अगर बात की जाए यहाँ पे डे एंड नाइट वाला आपको मिरर, तो वो आपको मैनुअली एडजस्टेबल यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर अगर बात की जाए तो एलईडी लाइट और यहाँ पे इसमें आपको सिंगल पैनल सनरूफ आपको देखने को मिल जाती है कुछ इस तरीके से। साथ ही में अगर बात की जाए तो यहाँ पे भी आपको कुछ स्पेस देखने को मिल जाती है छोटे से मिरर के साथ में। ग्लव बॉक्स की बात की जाए तो यहाँ पे भाई इसमें आपको glove box, cool glove box देखने को नहीं मिलता, नॉर्मल वाला आपको देखने को मिल जाता है। तो भाई ये था हमारा फ्रंट साइड का। अब चल के देखते हैं बैक साइड में कैसे क्या मिलता है, तो आइए चल के देखते हैं। साथ ही में अगर आप सेकंड रो की बात की जाए तो जैसे ही यहाँ पे डोर इसका ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको सेकंड रो का डोर भी आपको 90 डिग्री ओपन देखने को मिल जाता है। साथ ही में इसमें भी आपको डुअल टोन का यहाँ पे आपको कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे अगर बात की जाए तो यहाँ पे भी आपको इसका जो डोर हैंडल है वो आपको पियानो फिनिश के साथ में देखने को मिल जाता है। ऊपर आपको यहाँ पे टूटे स्पीकर, नीचे बड़ा सा स्पीकर और नीचे वाटर वाटर रखने की स्पेस देखने को मिल जाती है। साथ ही में भाई अगर स्पेस वाइज बात की जाए तो यहाँ पे सेकंड रो में काफ़ी ज़्यादा बड़ी सी आपको स्पेसेस देखने को मिल जाती है और सेकंड रो आपको फोल्डेबल भी देखने को मिलती है। साथ ही में इसमें आपको कोई भी रियर एसी और कोई भी यहाँ पे चार्जिंग पॉइंट आपको देखने को नहीं मिलती Tata Punch के accomplished dazzle CNG model में। अब अगर इसकी बूट स्पेस की बात की जाए तो वो कैसे क्या मिलती, तो आइए चल के देखते हैं। अगर बात की जाए स्पीसीज की, वो भी सीएनजी सिलेंडर होने के बावजूद और ट्विन सिलेंडर के साथ, तो यहाँ पे जैसे इसका टेल गेट ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको 210 लीटर की बूट स्पेस देखने को मिल जाती है विद डुअल सिलेंडर के साथ में। मतलब अगर आप लोग देख सकते हैं तो 60 लीटर की इसमें आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। इस तरीके से यहाँ पे आपको फुल्ली तरीके से आपको यहाँ पे कवर देखने को मिल जाती है सीएनजी सिलेंडर, मतलब ओपनली आपको यहाँ पे सीएनजी सिलेंडर देखने को नहीं मिलते। और यहाँ पे ये आपको 210 लीटर की बूट स्पेस आपको इस तरीके से शो होगी। तो यहाँ पर अगर बात की जाए तो भाई आपको काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन फीचर्स के साथ में और इतने कम प्राइस में, अगर भाई इसकी प्राइस की बात की जाए तो नौ लाख पचासी हज़ार रुपये से इसकी एक्स शोरूम प्राइस होती है Tata Punch accomplished Dazzle S C N G model की। आप लोगों को कैसी लगी मेरे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। So please like subscribe YouTube channel. Thank you very.